आज का आजाद सिपाही अखबार आपने पढ़ा क्या? पढ़ते रहिए अपना लोकप्रिय दैनिक अखबार आजाद सिपाही।
नमस्कार, आजाद सिपाही में आपका स्वागत है। मैं हूं राहुल सिंह। आज हमारे साथ पांकी से विजयी प्रत्याशी शशिभूषण मेहता जी हैं। इन्हों ये भाजपा के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे और इस बार जनता ने इन्हें काफी बहुमत देकर जीता जिताया है। ये भाजपा के ऐसे प्रत्याशी हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा वोट हासिल किया है। आइए आज हम इनसे बात करते हैं कि ये सफलता का राज इनसे हम जानेंगे कि ये पांकी में किस तरह से विजयी हुए और ये जनता के बीच जब जाते थे तो इनका मुद्दा क्या था। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई और आजाद सिपाही में आपका स्वागत करते हैं हम।
धन्यवाद। एक्चुअली इतने दिनों से जो 20 सालों से हम लोग जनता के बीच जा रहे थे, लोगों का ये सबसे ज़्यादा परेशानी थी कि लोग दहशत में थे, अपनी बात को लोग रख नहीं पाते थे और अब ये महसूस करने लगे थे कि हमें अब यहाँ से दहशतगर्दी से निकालो और हम लोगों को एक बोलने की आज़ादी, चलने की आज़ादी और स्वतंत्रता की आज़ादी है सो दिखाई पड़े हमको। तो ये इस प्रकार से मतलब हम लोग लोगों को विश्वास जीतने का प्रयास किया और सभी वर्गों का विश्वास जीता हमने, जिसमें कि हम कुछ बूथ ऐसा है जो राजपूत बहुल है, कुछ भूमिहार बहुल है और सब में लीड है सो किए और एकदम ज़्यादा वोट से और ब्राह्मण वोट, इसके अलावा जितने ओबीसी है सो आदिवासी और ये कहिए कि दलित बूथ, सभी बूथों पर हम लोगों ने बहुत अच्छा किया, इसलिए कि उनका विश्वास हम लोगों ने जीतने का प्रयास किया और विश्वास जीता। और ये चुनाव ये सोच करके लोग लड़ रहे थे कि इन्हें पिछले बार 2014 में, 2016 के उपचुनाव में इनको जानबूझ के हरवा दिया प्रशासन और ये साजिश कर करके ये जो बीते पहले के जो पूर्व विधायक थे वो जानबूझ के हरवा दिए। तो हरवाने का जो है सो ये था कि अब अबर में इतना वोट दे देना है जो कि अब हरवाने का या साजिश करने का कोई काम ही नहीं कर सके और साजिश उनका नकाब हो जाए हराने का। और यही भी सोच करके लोगों ने वोट दिया और इतना वोट दिया कि हम लोग तो उतना उम्मीद भी नहीं किए थे, लेकिन हम लोग ये सोच रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा वोट हम लोग का आएगा और ऐतिहासिक जीत होगा। इसके बावजूद भी हमारे यहाँ तो एक एक बूथ तो हमारे यहाँ काउंट ही नहीं हुआ और नहीं तो ये तिरानवे हज़ार से चौरानवे हज़ार हो जाता वोट। तो मोटा मोटी कहें कि हम लोग जो विश्वास जीतने के लिए हम लोग लड़ रहे थे, लोगों के विश्वास जीता है और वहाँ पर समस्याएं काफ़ी है, समस्याओं को हम लोग दूर करने के लिए प्रयास पहले भी किए थे, अभी भी करेंगे। अभी सबसे ज़्यादा समस्या वहाँ के पानी की है, पानी पर हम लोग वर्कआउट कर रहे हैं, पानी पर हम लोग काम खेती के लिए करेंगे व्यवस्था। इसके अलावा जो है हमने पिछले बार इक्यावन लड़कियों की शादी, जो गरीब गुरबा की शादी सामूहिक रूप से कराई थी, जिसमें अपनी बेटी का भी शादी कराई थी। उसी में एक जहाँ पर दलित परिवार, मुस्लिम परिवार के बच्चे हो, उसी में अपनी बच्ची की भी शादी कराए। तो एक समानता का जो है लगा कि इनके साथ रहने से समान रूप से हम लोग बात कर सकते हैं, निर्भीक होकर बोल सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं और उनके साथ हम लोग शेयर कर सकते हैं। तो ये विश्वास जीतने का ये सब है हम लोगों का एक आधार बना।
सर, एक बड़ा तबका चाह रहा था कि आप किसी भी तरह से वो चुनाव हार जाए। आरोप प्रत्यारोप सभी लग रहे थे। आप चुनाव में जब भी जा रहे थे तो सोशल मीडिया में ये आप पे कई आरोप लगाए जा रहे थे, तो इससे आप विचलित होते थे क्या इस आरोप से?
देखिए, ऐसा है कि आ, हमने ये बहुत प्रयास किया लोगों ने कि इन पर इस प्रकार से षड्यंत्र किया जाए, इस प्रकार से साजिश किया जाए कि उलझे रह जाएं, चाहे केस में हो चाहे फिर और ये हो, उलझ करके रह जाएं और मुख्य मुद्दा को नहीं पकड़ सकें और चुनाव में सो अच्छा नहीं कर सकें। लेकिन हम विचलित नहीं हुए और विचलित नहीं होने के कारण ही हम लोगों का विश्वास जीत पाए हैं और हम लोग बहुत अच्छा कर पाए, इसीलिए कि हमको हिम्मत से काम किए और लोगों का स्नेह प्यार है सो मिलता रहा है। पिछले बार चौदह में हम चुनाव लड़े थे, उसी समय हम पर केस कराया गया था। इसके बाद में भी है सो नौ सौ इक्यासी वोट से हमारे। तो जो साजिश था केवल प्रेस मीडिया में था, प्रेस मीडिया के माध्यम से लोग साजिश करते रहते थे, लेकिन गांव में पब्लिक के बीच में वास्तविकता चूँकि जानते थे, इसलिए साजिश है सो नाकाम होता रहा और साजिश है सो उनका कामयाब नहीं हुआ। और अंतोगत्वा रिजल्ट है कि हम लोग जनता का विश्वास जीत करके चुनाव जीत करके आए हैं।
जैसे कि सब अब सभी जानते हैं कि आप शिक्षा के क्षेत्र में झारखंड में आपकी एक बहुत ही अहम भूमिका है। आप तो पांकी में आप क्या देखते हैं कि क्या पांकी शिक्षा के क्षेत्र में आगे है जितना उनसे होना चाहिए? अगर नहीं है तो फिर आप कैसे वहां पर क्या करेंगे?
देखिए, हमारी तो इच्छा है कि एक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है सो पूरे पांकी नहीं बल्कि पूरे राज्य में मिले। इसके लिए हम पहल करना चाहेंगे, सरकार को हम ध्यान आकृष्ट कराना चाहेंगे और हमने पहले भी कहा है। अभी केवल पहले हम लोग जब पढ़ते थे तो किताब कॉपी होते होता था झोला में, बैग में। अभी ऐसो ग्लास और कहिए कि थाली होता है। किताब कॉपी की संख्या घट गया और थाली का संख्या बढ़ गया। केवल खिचड़ी खाने के लिए जाते हैं और उपस्थिति दर्ज कराने के लिए लोग स्कूल खोले गए हैं और लोगों को एक ही दो तरह के सो ये है, एक समान के काम के लिए समान वेतन नहीं मिलते। लोग झूठ झूठ जो ऐसे ही मतलब कि चले गए कि हमें स्कूल में नौकरी मिल गई है इसलिए चले जाएँ, पढ़ाने से पढ़ने से ये मतलब नहीं रह गया। और दूसरी तरफ एक बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है जिसको पढ़ाई के अलावा दूसरे कार्यों में लगाया जाता है। तो बहुत सारी कमियाँ हैं जो शिक्षा क्षेत्र में, इस पर अगर ईमानदारी से पहल की जाए तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दी जा सकती है और गांव देहात के बच्चे पांकी विधानसभा के अलावा पूरे झारखंड के बच्चे बहुत अच्छा कर सकते हैं, पूरे देश स्तर पर अच्छा करते कर सकते हैं। जो लोग यहाँ से पलामू से, झारखंड से लोग जाते हैं, बहुत अच्छे करते हैं दूसरे राज्यों में, क्योंकि वहाँ पर व्यवस्था मिलता है। तो हम लोग चाहेंगे कि उसको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की व्यवस्था की जाए जिससे कि लोग अपनी प्रतिभा को निखार करके आगे ला सक आ सकें।
इस बार के चुनाव में यह देखा गया कि भाजपा जो परिणाम आया चुनाव का, तो ये कहा जा रहा है कि भाजपा कहीं ना कहीं स्थायी मुद्दों से भटक गई थी। पूरी राजनीति जो है वो केंद्र में शिफ्ट हो गई थी, केंद्र के ही जो भी काम थे वो यहाँ पर बताए जा रहे थे। तो जब आप पांकी में घूम रहे थे तो लोग क्या अपनी लोकल समस्या आपके पास लेके आ रहे थे, और सबसे पहले अब जब आपको जनता ने जनादेश दिया है तो सबसे पहला काम आपकी प्राथमिकता में क्या होगी, आप क्या करेंगे सबसे पहले?
जिस उम्मीद के साथ, विश्वास के साथ लोगों ने मुझे वोट दिया है और चुनाव हम जीते हैं, उनको विश्वास को बरकरार रखना पहले पहली प्राथमिकता होगी। और पांकी विधानसभा में स्थिति कुछ अलग थी। पांकी विधानसभा में यही चाहते थे कि किसी प्रकार से इस बार हम लोग को ये जो वर्तमान विधायक हैं उनके ये साम्राज्य से हम लोग को मुक्ति मिले, क्योंकि जितने लोगों को मतलब कि अपमानित करना, गाली देना, दहशत करना, मारपीट कर देना, केस में फंसा करके जेल भेज देना और कई तरह के ये जो करते षड्यंत्र करते थे, उससे लोग सो अंदर अंदर सो ये बुखलाए हुए थे, लेकिन खुल के नहीं आते थे और खुल के नहीं आने के कारण था कि उनको केस में फंसा के भेजा जेल भेजवा देना होता था। तो इसके कारण से लोग मुक्ति चाहते थे और मुक्ति चाहने के कारण ही लोगों ने एकदम खुल करके वोट दिया और वोट दे करके सो उनको सो मतलब ऐतिहासिक हार कराया है और ऐतिहासिक जीत है सो भारतीय जनता पार्टी को कराया है।
इस बार का सबसे बड़ा मुद्दा रहा रोजगार का, तो रोजगार के क्षेत्र में आपने क्या सोचा है पांकी की जनता के लिए?
ये खेती आधारित ये रोजगार को ही ऐसे विकसित किया जा सकता है। सबों को पलामू एक ऐसी है धरती है जहाँ पर फैक्ट्रियाँ नहीं लगाई जा सकती हैं, वो उससे बहुत ज़्यादा रोजगार नहीं मिल सकता है। लेकिन मुख्य धारा में लाने के लिए हम लोगों को कृषि आधारित रोजगार की व्यवस्था हम लोग चाहेंगे कि हो और पानी की व्यवस्था होगी तो निश्चित रूप से उनको उपज भी मिलेगा और खेतों में तीन फसल मिलेंगे तो निश्चित रूप से खुशहाली भी होगी। डेयरी के क्षेत्र में भी है सो हम लोग आगे अच्छा करवा सकते हैं। केवल बाज़ार की व्यवस्था होनी चाहिए, बाज़ार है सो भी उपलब्ध है, लेकिन सही मायने में पहल करने वाला नेतृत्व नहीं था अभी तक। और हम समझते हैं कि हम ईमानदारी से ईमानदारी के साथ ईमानदार पहल करेंगे तो निश्चित रूप से लोगों में खुशहाली आएगी।
पिछले जो विधायक थे वहाँ पर, तत्कालीन विधायक, जनता ये बोलती थी कि वे बहुत कम समय देते थे अपने क्षेत्र में और शायद ये एक बड़ी, एक बड़ा कारण बना उनकी हार का। तो शशिभूषण मेहता कितना समय दे पाएंगे पांकी की जनता के लिए?
देखिए, मैं पहले भी बोला हूँ और अभी पंद्रह सालों से मैं नब्बे नहीं बल्कि पंचानवे अंठानवे परसेंट गांव में ही रहता हूँ। वहीं पर खाना है, वहीं रहना है। कुछ शहर में काम पड़ा तो मैं आ गया, नहीं तो गांव में रहता हूँ। और मेरा लोगों में ये मैं मैसेज दिया हूँ कि मेरा तन मन धन पांकी विधानसभा की जन जन के लिए निछावर है और हम पूरी तरह समय उनके साथ दे करके और उनकी समस्याओं को सुनेंगे और निदान करेंगे और उनका विश्वास जीतते हैं, जीतते रहेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। ये हमारे साथ थे पांकी से विजेता बने शशिभूषण मेहता जी, और जिन्हों कह रहे हैं कि पांकी की जनता अब दहशत के माहौल से उन्हें छुटकारा मिलेगा और वहां पर एक तरह से राम राज्य फिर से स्थापित होगा। धन्यवाद।